नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज बात करने वाला हूं Jupiter Rupay Credit card के रिव्यू के बारे में। इस कार्ड को मैंने यूज़ कर लिया है, बिल रीपेमेंट भी कर दिया है और कैशबैक्स वगैरह के बारे में भी लगभग मैं समझ चुका हूं, जान चुका हूं। और साथ ही साथ आप यूपीआई ट्रांजेक्शन करते हैं तो भी इसको मैं यूज़ कर चुका हूं। तो इसके रिव्यू के बारे में बात करूंगा डिटेल में। वीडियो पहली बार देखें तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब। आपको बता दूं कि अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आपको सबसे पहले यूपीआई ट्रांजेक्शन पे, क्योंकि ये रुपे क्रेडिट कार्ड है, आप देख रहे होंगे रुपे क्रेडिट कार्ड, और ये ट्रांसपेरेंट है आधा और आधा यहाँ पर आपको पूरा दिख जाएगा कार्ड। जैसे कि अगर मैं इसके दूसरे डेबिट कार्ड की बात करूँ तो ये पूरा इस तरह से है, यह ट्रांसपेरेंट नहीं है, लेकिन ये ट्रांसपेरेंट आपको देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले तो ये एक लुक वाइज भी ठीक है। दूसरा बात कर लेते हैं कि इसमें आप अगर यूपीआई ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपको जेवल्स मिलते हैं, और अगर आप 100 जेवल्स आपके हो जाते हैं तो वो कन्वर्ट इनटू कैश हो जाता है ट्वेंटी रुपीज़ का। तो एक तो ये है कि यूपीआई पे आपको वहाँ पे देखने को मिल जाते हैं जेवल्स, जिससे जिसको आप कैशबैक में कन्वर्ट कर सकते हैं। अप टू फाइव परसेंट कैशबैक के बारे में कहा जाता है जब ये कार्ड आप ऑनलाइन और ऑफलाइन यूज़ करते हैं, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जेवल्स। और यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट आपको दिखाना चाहूँगा जहाँ पर आप इसको यूज़ करते हैं। तो मैंने अभी एक हज़ार शायद सेवेंटी या सेवेंटी टू का वहाँ पे ट्रांजेक्शन किया था, तो वहाँ पे फिफ्टी फोर जेवल्स मिले थे और उसको अगर कन्वर्ट इनटू कैश में कैलकुलेट करेंगे तो दस रुपये के आसपास आपको वहाँ पर कन्वर्ट इनटू कैश हो जाएगा, आपको मतलब मुझे इस अमाउंट का। तो ये कैशबैक हो गया ऑफलाइन यूज करते समय। अब इसके बारे में बात कर लेते हैं कि पेमेंट वगैरह कैसे होती है। रीपेमेंट के बारे में बात करें तो पेमेंट करने में यूपीआई हो या ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों में ही ये जो है कार्ड वो स्मूथली चलता है। और दूसरी बात करूं तो जो रीपेमेंट है वो भी हो जाती है। मैंने आपको वीडियो बना करके दिया था कि जो इसकी पेमेंट है वो सेटलमेंट कितने दिन में होती है, तो मैंने क्योंकि रात में किया था इस वजह से थोड़ा मुझे टाइम लग गया। लेकिन अगर आप 10 से 6 के बीच में ऑफिशियल टाइम, जो ऑफिशियल टाइम होता है ऑफिस का, तो उस टाइम करेंगे तो मुझे लगता है वो जो सेटलमेंट है वो जल्दी हो जाएगा। उसके साथ साथ ही अगर आप इस कार्ड को यूज़ करते हैं और रेगुलर पेमेंट करते हैं, टाइमली पेमेंट करते हैं, ओवर ड्यू कर नहीं करते हैं, तो चार्जेस भी आपको देखने को शायद नहीं मिलने वाला है। ये चीज़ तो हर कार्ड में मुझे लगता है एप्लीकेबल होने वाली है। और साथ ही साथ क्योंकि जुपिटर का ये क्रेडिट कार्ड है और सीएसबी बैंक के साथ उनका टाई अप था, तो वहाँ पर एक ऑप्शन होता है लोन वाला सेक्शन, जो जुपिटर में पहले लोन का था, अभी उसका नाम loan Jupiter loan mini loan इस तरह से करके उसका नाम रख दिया गया है। तो वहाँ पर लोन वाले सेक्शन में भी आपको ऑप्शन देखने को मिल सकता है कि आपको वहाँ पे अगर पहले ऑफर नहीं दिख रहा होगा तो अब ऑफर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये है रिव्यू कार्ड का जो मैंने अभी फिलहाल यूज़ किया है और अभी तक तो इसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई है। लेकिन एक चीज़ आपको ये कहना चाहूँगा कि जब भी आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं तो आप ये ज़रूर चेक कर लें कि आपका जो जेवल्स है वो कितना रिसीव हो रहा है और लगभग हर हर ट्रांजेक्शन पे आपको देखने को मिल जाता है। और दूसरा, टाइमली आपको पेमेंट करना है और टाइमली आपको वहाँ पर जो बिल की पेमेंट है उसको कर देना है, लेट पेमेंट नहीं करना है, नहीं तो आपको चार्जेस देखने को मिल सकते हैं। और मुझे लगता है कि ईएमआई वाला ऑप्शन भी इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। और वैसे तो देखा जाए तो पच्चीस सौ से ऊपर के ट्रांजेक्शन्स पर अदर Cards की बात करूँ तो पंद्रह सौ से पच्चीस सौ के बीच में आप ई एम आई में कन्वर्ट कर सकते हैं ट्रांजेक्शन ट्रांजेक्शन को। तो मुझे लगता है वो भी ऑप्शन इसमें आपको देखने को जरूर मिलने वाला है। तो ये था मेरे एंड से Jupiter Rupay Credit card का रिव्यू। बाकी अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आपका क्या कहना है इस कार्ड के बारे में, वो आप ज़रूर कमेंट करके बता सकते हैं। और आपको अगर इस कार्ड के बारे में कुछ एक्स्ट्रा पता है जो आपको यूज़ करते समय एक्सपीरियंस हुआ या प्रैक्टिकल आपको वहाँ पे नॉलेज देखने को मिली, जानने को मिला इसके बारे में, तो वो भी डिटेल में कमेंट कर देना ताकि मुझे भी पता चले, लोगों को भी पता चले। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। अगर आप क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं तो इंस्टेंट अप्रूवल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं डिफरेंट बैंक के क्रेडिट Cards के। At the rate Sharda Times नाम से Instagram अकाउंट है, वहाँ पर भी आ सकते हैं, वहाँ पर भी आपसे बातचीत हो सकती है। साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगा कि Sharda Times ब्लॉग्स के नाम से एक यूट्यूब चैनल और है, उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ पे आपको ब्लॉग देखने को मिल जाता है। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।